नमस्कार सातियों वंदे मात्रम बात करेंगे सातियों चिकिसा विभाग की तीन बड़ी खबरों को लेकर किस वीडियो में काफी कुछ महत्यपून जानकारी आपको इस वीडियो के मात्यम से मिलने वाली है सबसे पहले बताना चाहेंगे सीफू के द्वारा जो है दो बड़ी भरतियों की जो है फाइनल लिस्ट जो है जारी की गई है यहाँ पे अन्तिम चैन सूची यहाँ जारी की गई है दो भरतियों की और इसी के साथ बताना चाहेंगे कि सीफू ने जो है तीन महत्यपून आद मिलेगा तो साथियों देखते हैं क्या कुछ अपडेट है इन सभी महत्तपुन खबरों को लेकर के सबसे पहले यहां पे आप देख सकते हो यह आदेश निकाला गया है किस्ता स्वास्ते परिवाल कर लियान संस्ता सेवाई जेपुर से साथ आठ दोहजार चोईस के द्वारा यह आदेश यहां पे जो है जारी किया गया है और इसी आदेश के अंतरगत आप देख सकते हो निदेशाले के आदेश करमांग के 135 दिनांग के पंदरा तीन दोहजार चोईस के करम के अनुसार संक्या इग्योत्तर पर यहां पे आप देख सकते हो अंकित पिंगी कुमारी मीना नव नियुक्ते नेतर सहाएक को जो है स्वेम की प्रातना पर दिनांक सोला आठ दोहजार चोईस तक कारिकरान करने हैत्व अंतिम अउसर पर दान किया जाता है यहां पे दोस्तों यह देख सकते हो आप पिंगी कुमारी मीना जो नवी न्यूक्त जो है नेतर साहिक जो भरती है उसमें सेलेक्टेड है और इन्होंने जो है कारेगरंड नहीं किया था तो इनको जो है अंतिम मोका दिया गया है 16.08.2024 तक जो है कारे ग्रेंड करने का इनको अंतिम मोका यहाँ पे जो है दिया गया है चिकिसा विभाग के दुआरा उक्त दिनांग के पसात भी कारे ग्रेंड नहीं किये जाने की स्तिती में अभ्यारती के न्यूकती आदे से निरस्त करते हुए परतिक्षा सूची में से वरियता अनुसार अभ्यारती को जो है न्यूकती दिये जाने है तो कारिवाही प्रारंब कर दी जाएगी जिसका संपूर्ण उत्तरदाई तो है संबंदित अभ्यारती स्वेम का होगा यहाँ पर बताना चाहेंगे यह जो कंडिडेट है पिंकी कुमारी मीना यह नेत्र सहाइक में जो है सेलेक्टेड है और इनों ने जो है जोइनिंग नहीं की थी तो अब इनको जो है 16 अगस्त का इनको जो है समय दिया गया है कारेगरण करने का इनको अंतिम आउसर परदान कि अगस्तर इस दिनांग तक यह कारेगर नहीं करने की इस्तिती में जो है वरियता सूची मतलब परतिक्षा सूची में Zhatine J दे दी जाएगी और जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी स्वयम अभ्यारती की यहाँ पे होगी यह जो है लेटर यहाँ पे आप देख सकते हो निदेशक ए राजपत्रिये चिकिस्ता स्वास्ते सेवाय राजस्तान जे पुठर यह लेटर निकाला गया है और यह लेटर जो है निमने लिकित सम्मंदित सभी विवागों में जो है बेजा जा चुका है यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले यहाँ पे आप सभी को बताना चाहेंगे यह नेतर साहईक भरती का मामला था और इसी के साथ दूसरी बड़ी कबर की यहाँ पे आप बात की जाए तो यह निकाला गया है राजस्वास्तेयों पडिवार कल्यांड संस्तान जालाना यानि सीफू के द्वारा यह लैटर निकाला गया है साथ आट 2024 के अंतरगती लेटर जारी किया गया है और इसमें जो है दो भरतियों की जो है final list यहाँ पे जारी की गई है यहाँ पे देख सकते हो आप सहायक रेडियोगरापर अंतिम चैन सूची सहायक रेडियोगरापर भरती 2023 की जो है अंतिम चैन सुची यहां पे जारी की गई है और यहां पे आप देख सकते हो साथियो यह जो लिस्ट है यहां पे देख सकते हो यह रही यहां पे जो है सहायक रेडियोग्रापर बरती 2023 के अंतरगत जो है रोके गए प्रिणाम जिनको होल्ड पे रखा गया था उनके प्रिणाम जो है अब जारी किये गए है यहां पर आप देख सकते हो राज दीप वर्मा परदीप मीना और नमीन सर्मा यहां पे है जो मेल कंडिडेट है तीनों और किस कारण से जो है इनको यहां पर जो है, hold पे रखा गया था यहां पे आप देख सकते हो पूरा मामला यहां पे बताया गया है और यह सबसे पहले यहां पे आप देख सकते हो 131 अभ्यारतियों का परिणाम रोका गया था जिन में से 3 अभ्यारतियों का परिणाम यहां पे जारी किया जा रहा है एक सो तीन अभ्यारतियों में से तीन अभ्यारतियों को जो है ये रजल्ट जारी कर रहा है सीपू दो महाँ बाद भी केवल तीन अभ्यारतियों की लिस्ट जारी की है यहां पे दोस्तों बताना चाहूंगा जो है काफी बड़े इस्तर पर जो है जो है जाचे जो है लंबा समय सीफू ले रहा है और इसमें क्या कुछ जो है गड़बर जोड़ चल रही है वो सब जो है सीफू जाने चैनित अभ्यारतियों को जो है दिनांग के ग्याराचे दोजार चोईस को जारी गए गए मेरिट सूचिक है अनुसार यहां पे इनके लिए अलग से आदेज जारी होगे पदिस्तापन आदेज पर्तक से यहां पे जारी किये जाएंगे यह जो है साहे की रेडियो ग्रापर की रोके गए प्रिणाम साहे की रेडियो ग्रापर में जो है 131 अभ्यारतियों के प्रिणाम रोके गए थे उनमें से केवल 3 अभ्यारतियों के यहां पे जो है सीपू रजल्ट जारी कर पाया है इसे के साथ अगली बड़ी कबर की यहा यहां पर जारी की गई है, और इस सूची में जो है, 103 अभ्यारतियों का प्रिणाम रोका गया था, और उस में से यहां पर घक सकते हो, कितने अभ्यारतियों का यहां पर प्रिणाम जारी किया सीफु के दोरा, यह देखिए 2019 तो यहाँ पे देख सकते हो आप यह रहा चार अभ्यारतियों का यहाँ पे जो है रजल्ट जो है जारी किया गया है यहाँ पे आप देख सकते हो नीतु स्वामी यह फीमेल कंडिडेट है और अनील कुमार मीना, राहूल कुमार मीना और देवेंदर मीना यहाँ पे यह तीन मेल कंडिडेट है यह ST, ST, ST के है यहाँ भी यह OBC कंडिडेट है इनका जो है रेजल्ट जो है जारी किया गया है और यहाँ पे जो है बताना चाहेंगे आप सभी का इनको जो है जो स्पोर् कंडिडیटों का अभी यहां पे जो है रजल्ट रही जो होल्ड पे रखे गए थे उनका रजल्ट जो है अब सीफू के द्वारा जो है जारी किया जा रहा है तो यहां पे आप देख सकते हो सीफू लगातार जो है कार्य कर रहा है लेकिन इतनी धीमी गति से ये कार चल रहा है और इनके परतक से जो आदे से वो अलग से जारी होंगे और दो माहें में केवल साथ कंडिडेटों का यहां पे सीपू जो है रजल्ट जारी कर पाया है होल्ड पे रखे हुए का इस प्रकास से तो काफी लंबा समय लग जाएगा अन्य भरतियों की अगर देखा जाए तो होल्ड वालों की तो यह जो है सिफू की काफी धीमी चाल जो है देखने को मिल रही है और अब क्या जो है अंदर का यह मामला है क्या कुछ मामला है यह सब विभाग जाने और केवल और केवले साथ कंडिडेटों का अभी तक जो है होल्ड वालों का जो है रेजल्ट जारी कर पाया है सिफू अब इन अन्य कंडिडेटों का कितना समय लगेगा यह कोई नहीं बता सकता के वलों सिफू ही जो है यह जो है जानकारी दे पाएगा तो यह कुछ किस्सा विभाग की जो है तीन महत्यपूर्ण जानकारिया थी और फार्मासिस्ट सातियों की जो है 16 अगस्त के आसपास जो है उनकी जो है अन्तिम चैन सूची जारी होने की पूर्ण जो है संभावना बताई जा रही है तो सातियों ये कुछ महत्यपूर्ण अपडेट थी वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लीजि झाल झाल